बिहार के लिए बरी खबर सारे चार लाख नियोजी सिक्चकों को राजिकर्मी के दर्जा मिलने की बात आज के मिनेटे पास हो गई है और लंबे समय से संगहर्च रत रहने वाले टीटी के परदेश अध्यक शामीत बिक्रम जी हमारे साथ मौजूद हैं समय समय पर कई बार जीत है लंबा संगहर्च हमारा चला और हमारे कई सारे सिक्षकों ने अपनी आहूती दी गिरफतार हुए जेल गए लाठियां खाई और ना जाने कितनों के हाथ पैर भी टूटे एक ऐसी सिक्षका है भागलपूर जिनका पैर आज तक ठीक नहीं हो पाया है तो ऐसे ना ज सभी सिक्षक ऐसे सिक्षों के पड़ती क्रित्तग्य हैं जिन्होंने इस संगहर्च में अपना सर्वस्त नियोच्षावर किया और सरकार का भी आज धन्यवाद देते हैं सरकार ने आज हमारे संगहर्च को एक सुखद मुकाम पढ़ला करके पहुंचा दिया है एक सुखद जाता था कि नियोजे सिक्षक को का एजन्डा चलाया जा रहा उसके लिए आप क्या कहेंगे एजन्डा तो चलाना ही चाहिए ना अगर कोई लोग देश कारी एजन्डा और ये जैन्डा सिर्फ साढ़े 4.500.000 परिवार की बात तो पांच लाख परिवार की यदि कोई स्व दनेवाद के पात्रे हैं कि आज जब एक और मीडिया का पूंजी वाद के परभाव में वो एक अलग धारा में बह रही है तो ऐसे में लोग जन हितकारी मुद्दों को ले करके अगर कोई मीडिया आगे बढ़ रही है यह स्वागत योग्य है और इसका तहे दिल से सभी सिक् हैं हमारा परिवार सिक्षित है तो हम लोग रिकटनाइज करते हैं इस बात को धन्यवाद देते हैं कि आपके मीडिया संस्थान ने हमारे हक की लड़ाई को सही ढंग से लोगों के सामने रखा सरकार के सामने रखा इसके लिए आपका विसेश तोर पर आपके पूरी मीडि इस सिक्षोषों के लिए कितना सुखद हैएं कि सुखद की घोषना तो 15 गस्त को ही हो गई थी और तब से हम लोग लगातार इंतजार करते इंतजार थोड़ा लंबा हो गिया चार महना दस दिन हम लोग इंतजार करते रहे अब ऊश्चना होगी आप घोषना होगी और उसको लेकर के सिक्षक आसंकित हो रहे थे तरह तरह के उनके मन में भावनाई जाग रही थी उन सब पर अब बिराम लग गया है अब सिक्षक दुगने जोश के साथ बिहार के विद्यालियों में गुनवत्ता पुन सिक्षा देने के लिए पूरा 100% अपना योगदान देंग जब 2020 के नियमावली वनीत उसमें मुक्वंति जी ने कहा कि अब कोई नियोजित ने रह गया सब पंचाइती राथ सिक्षक हो गया लेकिन विदमना यह है कि उसके बाद भी भागया पत्राचार में हम लोगों के लिए नियोजित सब्द का इस्तिमाल किया जाता रहा लेकि फड़ाफ उतना ही रहे हैं लेकिन यह सब्धिमान के लडाई थी हम लोगे सारकार के करमचारी है सरकार के करमी है इसको सरकार स्विकार करें और सव् commitment कि हम लोगे सरकार का धन्वाद. देते हैं इस बंगे लिए जिस तरीके से आप लोग को राज करमी का दर्जा मिला खुसी भी होता है जो वो मिला आप लोग लेकिन नियोजी सिख्षकों को खासकर के इस बात को लेकर के नाराजगी थे कि के के पाठक बहुत-बहुत समय को लेकर के बदलाव किये सिक्षकों पर थोड़ा सा सिकंजा कसा है क्योंकि टाइम से लोग नहीं आते थे बहुत सारे ऐसे भी सिक्षक थे हर किसी की बात हम नहीं कर रहे हैं उसको ले करके क्या अव केके पाठक के लिए उस बदलाब हो बन में देखिए किसी भी विभाग के अपनी कारे संस्कृति होती है वर्क कल्चर होता है उस वर्क कल्चर को जिस प्रकार से उस विभाग के मुख्या चाहते हैं वो मोल्ड कर सकते हैं तो विभाग के नए मुख्या आए नए परमुक्सचिव आए और इन्होंने विभाग को जिस त माध्यमों से राजनेताओं के माध्यम से बात वहां तक पहुंचती है वहां पर मुझे उम्मीद है कि वो लोग समिक्षा करेंगा जो वेवारिक दिकतें को दूर किया जाएगा तो हमें पुरी उम्मीद है कि हम लोग और मन लगा करके और एक प्रसंद्चित भावना से ऐसा नहीं को कमी है सत्प्रतिसत योगडान नहीं दे रहें बिल्कुल दे रहें लेकिन एक प्रसंद्चित भाव से खुशी से काम करेंगे तो उसका थे हमसे नियमित सिक्षक थे लाख रुपए बेतन उनको मिलता है कहीं बिद्याले में इस तरह का दुराव नहीं है मनमुटाव नहीं है कोई मतभेद नहीं है हाँ यह जरूर रहता है कि सबको एक समान रखा जाए एक समान सुवधा मिले लेकिन वो सरकार की नितियों की व बहैं सिक्षा बिलकुल बिहार की सिक्षा बश्ताको नंबर वन वन बनाना है यह हम लोग का विजन है कि मिसन में हम लोग राजकर्मिद्व में लगेấy अगला मिसन हमारा बिहार की शिक्षा को बैस में नंबर वन बनाने का है तो देखिए कि मीशन भी इन्होंने साफ कर दिया है और खुशी साफतार पर दिखाई दे रही है क्योंकि बर्सों से राजकर्मी के दर्जा को लेकर कि यह लोग आंदोलन रत रहे हैं जिसका आज फलाफल देखने को मिला है आज के विनेट से राजकर बर्शक से बेला।